अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my YouTube channel. कैसे हैं आप सब? I hope सब अच्छे होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक हूँ, फिट एंड फाइन हूँ। तो आज की वीडियो बहुत ज़्यादा ख़ास होने वाली है क्योंकि मैं आज आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ थ्री बॉटल DIY वीडियो। यहाँ पर मैंने बहुत अच्छी अच्छी तरीके से बॉटल को DIY किया है। तो अभी आप लोगों को भी पता है जैसे कि फेस्टिव सीज़न अभी स्टार्ट है, सभी लोग अपने घर को बहुत ज़्यादा सुंदर बनाने में लगे हुए हैं क्योंकि अभी आने वाली है दिवाली। तो चलिए फटाफट वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर मेरे पास ये कुछ कॉफ़ी की, कुछ ड्रिंक की बॉटल थी जिनको मैंने बहुत संभाल करके रखा था और कुछ बॉटल मेरी फ्रेंड ने मुझे दिया था क्योंकि मैं अब करती रहती हूँ कबाड़ से जुगाड़। तो यहाँ पर इन बॉटलों पर मैं अप्लाई कर रही हूँ यहाँ पर जैसो। तो ये मैंने ऑनलाइन मंगाया था, इसका लिंक अगर आपको चाहिए तो मैं आप लोगों के साथ शेयर कर दूँगी। तो इसको मैंने स्पंज की हेल्प से इस तरीके से आपको इस पर अप्लाई कर लेना है पहले। तो यहाँ पर एक कोट में तो ये नहीं आएगा क्योंकि यहाँ पर जो ये प्रिंटिंग थी इसके ऊपर, तो यहाँ पर हमें तीन कोट प्रिंटिंग के ऊपर अप्लाई करने पड़े थे और बाकी मैंने दो कोट अप्लाई करने के बाद बहुत अच्छी तरीके से इस पर वाइट कलर आ गया था। और अगर आप ब्रश की हेल्प से करना चाहें तो आप उससे भी कर सकते हैं। और ये जो आइडिया है ये मैंने खुद से बस मेरे माइंड में जो जो आया मैंने वो कर दिया। I hope आपको ये अच्छे लगे क्योंकि जो चीज़ें मेरे पास पड़ी हुई थी सिर्फ मैंने उन्हीं चीज़ों से इसको डेकोर करने की कोशिश की थी। कुछ भी इसमें एक्स्ट्रा कुछ भी नहीं किया है, बहुत ज़्यादा इसमें ख़र्चा भी नहीं आने वाला है। तो यहाँ पर ये देखें एक कोट होने के बाद कुछ इस तरीके का इसका टेक्सचर था, तो अभी बहुत ज़्यादा दिख रहा था तो मैंने यहाँ पर दूसरा फटाफट से इसको सूखने के बाद इस पर अप्लाई कर दिया दूसरा कोट। और यार आप लोग हमारी वीडियो नहीं देखते हो या फिर आप लोग देखना नहीं चाहते या पसंद नहीं आ रही है, जो आपको देखना है प्लीज़ आप उसमें हमें कमेंट करें। जो चीज़ आपको चाहिए मैं इंशाल्लाह आप तक पहुंचाने की कोशिश करूंगी, वो चीज़ें हम क्रिएट करेंगे क्योंकि अभी हमारा जो चैनल है वो बहुत ज़्यादा डाउन हो गया है और आप लोगों के सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। तो जब तक आप लोग देखोगे नहीं, जब आप लोग देखते हो और भर भर के लाइक्स देते हो यार, तब इतनी ज़्यादा मोटिवेशन मिलती है कि मन करता है बस फटाफट वीडियो एक के बाद एक बनाते ही रहें और दिमाग भी बहुत ज़्यादा चलता है। तो अभी थोड़ा ब्लॉक हो गया है मेरा दिमाग क्योंकि चैनल बहुत ज़्यादा नीचे चला गया है। तो यहाँ पर मैंने ब्लैक कलर का एक्रिलिक पेंट ले लिया है और उसके बाद इस तरीके से मैंने इस पर कुछ डंडियाँ ड्रॉ की हैं और नीचे कुछ इस तरीके का डिज़ाइन मैंने ड्रॉ किया है। तो ये पहले तो मुझे लगा था मैं नहीं कर पाऊँगी क्योंकि मुझे बिल्कुल भी पेंट नहीं आता है, लेकिन जब मैं कर रही थी तो इतना ज़्यादा सेटिस्फाइंग था कि मैं करते ही चली गई। ऐसे लग रहा था आप कैमरा बंद कर दूँगी बस इतना दिखा के कि आप लोग इस तरीके से कर लेना, लेकिन मैंने पूरा उसको कवर कर लिया वीडियो में ही, बहुत ही अच्छा लग रहा था। बट हाँ, मेरे से जो इसकी स्टेम्स हमने करी वो ज़्यादा अच्छी नहीं बनी थी क्योंकि मुझे बिल्कुल भी ब्रश वाला वर्क नहीं आता है, बिल्कुल भी नहीं आता है।
तो आप लोग इससे अच्छा बना सकते हैं, शायद बहुत ही अच्छा बना सकते हो, बट मैंने आप लोगों के साथ एक आइडिया शेयर किया है, बस इसी के थ्रू आप और भी अच्छी अच्छी इस पर डिज़ाइन क्रिएट करके अपने अकॉर्डिंग इसको आप बना सकते हैं। तो इस तरीके से हम सारी झाड़ बोलते हैं या जो भी बोलें आप इसको स्टेम बोलें, पूरा हम क्रिएट कर लेंगे। और फिर हमें ले लेना है यहाँ पर ग्लू ले लेना है, फेविकोल ले लेना है, कुछ भी ले लेना है और फिर यहाँ पर हम इस पर स्टिक कर देंगे छोटे-छोटे से बीड्स। तो यहाँ पर कुछ हमारे पास ग्रे कलर के भी थे और कुछ हमारे पास ग्रीन शेड में भी थे, तो मैंने इस तरीके से मिला जुला करके इनको अप्लाई कर दिया है, जो कि बहुत अच्छा लग रहा है दिखने में। तो इस तरीके से ये हमारा एक बॉटल बन कर के रेडी हो गया है। ये है इसका फाइनल लुक। आप लोगों को कैसा लगा आप हमें ज़रूर बताएं कमेंट में। तो ये तो मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया था। अब चलते हैं सेकंड की तरफ। तो यहाँ पर मैंने छोटे-छोटे से ये जो स्टोन आते हैं ये हमें इस पर अप्लाई करना है। तो मैंने पहले कुछ और डिज़ाइन ड्रॉ किया था, लेकिन उसके बाद मैंने उसको चेंज कर दिया। पहले मैंने सोचा था कि यहाँ पर फिर मैं बिल्कुल छोटे वाले क्रिस्टल स्टोन से सिर्फ मैं ये बॉर्डर एक क्रिएट करूँगी। तो यहाँ पर इस तरीके से मैंने यहाँ पर फेविकोल लगा दिया है और इसको हमें ब्रश की हेल्प से अच्छी तरीके से इसे हम फैला देंगे। लेकिन हम जितना ये सोच रहे थे कि ये वाला डिज़ाइन बनने के बाद बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा, लेकिन मुझे ये उतना ज़्यादा अच्छा नहीं लगा, आ, क्योंकि पता नहीं क्यों, शायद मेरे पास थोड़े और स्टोन होते छोटे साइज़ के तो मैं पूरा बॉटल कवर कर देती तो वो ज़्यादा अच्छा लगता। बट मेरे पास छोटे साइज़ के सारे स्टोन इसमें से ख़त्म हो गए थे, तो मुझे फिर बड़े-बड़े लगाने पड़े, जिससे वो लुक नहीं आया जो मैं सोच रही थी। तो पूरा नीचे तक हमें इसको कवर कर देना है सारा। और अगर आपके पास ज़्यादा हो तो आप पूरी बॉटल्स को इससे कवर कर दें, वो बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा, बहुत एकदम यूनिक लगेगा। ये सब आइटम हम लोग ऑनलाइन बाय करते हैं तो 300, 400, 500, कुछ कुछ तो हज़ारों तक मिलते हैं। लेकिन इस तरीके से हम घर पर बना कर के कुछ वेस्ट मटेरियल से हम अपने पैसे को बचा सकते हैं और अपने हम हुनर को भी दिखा सकते हैं लोगों को। तो अब जो थर्ड DIY है उसका आपने फाइनल लुक देख लिया, वैसे अच्छा लग रहा था काफ़ी। जो अब हमारी थर्ड बॉटल है उस पर हम कुछ क्ले वर्क करना चाहते थे, तो फिर ये मेरे पास एक क्ले पड़ी हुई थी, ये छोटू सा मैं लेकर आई थी बीस रुपए का डी मार्ट से पैकेट, जो कि मेरे पास बहुत दिन से पड़ा था। तो मैंने सोचा चलो इससे मैं कुछ इस पर क्रिएट करती हूँ। तो यहाँ पर मैंने रेड कलर के छोटे-छोटे से बॉल मैंने ले ली और थोड़े से हमें चाहिए यहाँ पर मिरर। तो इस तरीके से एक बड़ा सा सर्कल आपने इस पर फेविकोल को लगाना है और फिर इस तरीके से यहाँ पर इसको हम थोड़ा चपटा करते हुए उसके ऊपर मिरर रख के इसे हम स्टिक कर देंगे अच्छी तरीके से। आप चाहें तो इस तरीके से पहले लगा लें, उसके बाद यहाँ पर मतलब पहले मिरर को अटैच कर लें, उसके बाद चिपका दें, या फिर आप पहले लगा करके उसके बाद जो है मिरर को लगा सकते हैं। तो इस तरीके से हम यहाँ पर चार फूलों को बना लेंगे, मतलब साइड बाय साइड इस तरीके से डिस्टेंस देते हुए बराबर से। और फिर उसके बाद हम इस पर कुछ और हम कारीगरी करने वाले हैं। पहले तो मैंने इस पर किया था, दूसरा काम किया था जो कि मुझे बिल्कुल भी नहीं अच्छा लगा। फिर मैंने उसको पूरा वॉश कर दिया बॉटल को और फिर से अगेन मैंने उसको पेंट किया। जब वो ड्राई हो गया तब मैंने ये वाला इस पर जो है डिज़ाइन मैंने क्रिएट किया। तो इस तरीके से थोड़ा ऊपर करके अब हम यहाँ पर एक फूल, फिर थोड़ा नीचे एक फूल, फिर थोड़ा ऊपर एक फूल हम बनाएंगे इस तरीके से, कुछ इस तरीके से जैसे मैं बता रही हूँ आपको वीडियो में। तो अब इसका बॉर्डर थोड़ा सा नीचे हम बना लेते हैं। तो उसके लिए मैंने ग्रीन कलर की ये क्ले ली है और इसके लिए हमें थोड़ी सी पत्तियाँ बनानी है इस तरीके से, कुछ इसका मतलब शेप देना है। तो यहाँ पर मेरे पास ये जो मिरर आते हैं तो उस शेप में हमारे पास मिरर भी थे। ये मैं मिरर 175 रुपीज़ के मैंने मीशो से मंगवाए थे, जो कि बहुत अच्छी डील मुझे मिल गई थी, बहुत अच्छी डील थी। बहुत ज़्यादा उसमें मिरर आए थे, मतलब सिक्स शेप में मिरर थे और दो साइज़ में मेरे पास थे। तो इसे भी हम स्टिक करेंगे फेविकोल की हेल्प से। तो इस तरीके से पहले हम यहाँ पर एक चिपका देंगे और फिर साइड बाय साइड दोनों हम इस तरीके से कुछ एक फूल सा बना देंगे, कुछ कमल टाइप का ऐसा। तो यहाँ पर थोड़ा थोड़ा गैप देते हुए हम सारे बॉर्डर पर इसको हम चिपका देंगे। टोटल मैंने यहाँ पर पांच चिपकाए थे। और फिर इसके बाद हमें थोड़ा सा इसको लुक और भी ज़्यादा बढ़ाने के लिए मैंने सोचा चले थोड़े थोड़े से इस पर हम मिरर लगा देते हैं। और बाकी के फूल में मैंने बीच में एक रेड वाला और मतलब येलो क्ले लगाने के बाद साइड में रेड लगाया था। तो ये हमारी बॉटल बन कर के रेडी हो गई है। अब आप लोग मुझे बताओ कि आपको सबसे ज़्यादा कौन सी बॉटल पसंद आई है। तो ये वाली बॉटल से आप भी बना सकते हैं, मतलब आजकल तो हर घर में मिल जाएंगी ऐसी कॉफ़ी की बॉटल, सॉस की बॉटल्स। तो आप भी फटाफट से जाइए और कबाड़ से निकालिए उन बॉटल्स को और अच्छे अच्छे उस पर अपनी कारीगरी, अपनी कलाकारी दिखा करके उसको बहुत ही ज़्यादा सुंदर बनाएं। Thanks for watching.